हाँ जी, देखो बोर्ड पे अब। Revenue expenditure include capital expenditure, ये क्या होता है? सबसे पहले तो आपको समझना होगा ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मैंने क्या लिखा है। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंस होता है जिसका बेनिफिट वन ईयर के अंदर कंप्लीट हो जाता है, यानी प्रॉफिट एंड लॉस के और ट्रेडिंग अकाउंट में जितने भी खर्चे आते हैं वो सारे के सारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, चाहे इलेक्ट्रिसिटी बिल है, चाहे आपका वाटर बिल है, चाहे स्टेशनरी है, चाहे डेप्रीशिएशन है, सारे कौन से एक्सपेंडिचर है? रेवेन्यू, क्योंकि एक साल के अंदर ही बेनिफिट मिल जाता है। लेकिन कैपिटल एक्सपेंडिचर कौन सा होता है? जिसका बेनिफिट लंबे समय के लिए मिलता है, जो जैसे कि हमारा फिक्स एसेट्स। अगर मैंने रेंट पेड किया तब भी मेरे जेब से पैसे जा रहे हैं, अगर मैंने मशीनरी खरीदा तब भी मेरे जेब से पैसे जा रहे हैं। नॉर्मल बोलचाल में साधारण मैं क्या बोलूंगा जी, मेरे तो खर्चा हो गया, रेंट दिया ये भी खर्चा, मशीनरी खरीदा ये भी खर्चा। लेकिन अकाउंटिंग के वर्ड में अगर देखा जाए तो जो रेंट दिया भाई वो खर्चा तो है, लेकिन उस खर्चे का नाम है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। और मशीनरी लिया खर्चा है, लेकिन ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। जो रेंट दिया वो पी एंड एल का पार्ट है, और जो मशीनरी खरीदा वो बैलेंस शीट का पार्ट है हमारा। तो कई बार क्या होता है, जैसे सपोज करो कि मैं अगर बिल्डिंग बनवाता हूं, न्यू बिल्डिंग, तो इस बिल्डिंग को बनाने में बहुत सारे लेबर मिलके काम करते हैं। तो जो लेबर काम करेंगे उनको क्या दिया जाएगा? वेजेस। तो अगर हम किसी को भी न्यू मशीनरी को बनाते टाइम पे वेजेस देंगे तो जर्नल एंट्रीज वेजेस का कैसे करेंगे? अब वेजेस मैंने बिल्डिंग को बनाने में दिया, सपोज करो एक लाख रुपए, एक लाख रुपए का वेजेस है, जर्नल एंट्री क्या होगा सोचो, building account debit to cash. क्योंकि जब कभी भी कोई भी खर्चा किया जाएगा मेकिंग ऑफ एसेट्स करने के लिए, तो वो खर्चा हमारा उसी एसेट्स के नेम से कॉल होगा। अगर नई बिल्डिंग में मैं व्हाइट वॉश भी करवा दूं और व्हाइट वॉश का मैं खर्चा देता हूं, तब भी व्हाइट वॉश के नाम से एंट्री नहीं करेंगे, किसके नाम से होगा? बिल्डिंग। लेकिन अगर यही पुराना हो जाने के बाद व्हाइट वॉश करवा दूं तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं माना जाता, वो रेवेन्यू। तो अगले साल अगर व्हाइट वॉश करवाऊंगा तो व्हाइट वॉश अकाउंट डेबिट हो जाएगा। यानी तो सबसे पहले तो ये बात क्लियर होना चाहिए कि एसेट्स को खरीदते टाइम पे जब खरीदने जाएंगे जितना भी खर्चा होगा सारा उसी एसेट्स के नाम से रिकॉर्ड होना चाहिए।
चाहे मैं मशीनरी खरीदता हूं तो मशीनरी को लाने में जो किराया दिया जा रहा है कैरेज, वो कैरेज कैरेज के नाम से एंट्री नहीं होगा। किसके नाम से होगा वो? मशीनरी के नाम से। अगर मशीनरी को इंस्टॉल करवाने के लिए किसी को लेबर दिया जा रहा है, वेजेस दिया जा रहा है, तो वो वेजेस के नाम से एंट्री नहीं होगा। किसके नाम से होगा? मशीनरी के नाम से। तो एक पॉइंट क्लियर होना चाहिए आपको कि नए एसेट्स खरीदते टाइम पे हमें ये करना चाहिए। ऐसे ही कई बार क्या होता है, मैंने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, यानी अगर मैं बोलूं वेजेस पेड, मैं ये नहीं बता रहा मशीनरी पे किस पे, सिर्फ वेजेस लिखता हूं, तो आप हम अजम्पशन क्या लेते हैं, नॉर्मल वेजेस है ये, तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। और फिर मैंने बोला wages paid on machinery purchase, तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है, ये कौन सा एक्सपेंडिचर माना जाएगा? तो wages paid on machinery, machinery का पार्ट है, जबकि नॉर्मल सिर्फ वेजेस ये प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट है, यानी ट्रेडिंग अकाउंट में जो भी आप दिखाएंगे हम। तो कई बार क्या होता है, लिखा होता है क्वेश्चन में wages paid for installation of machinery include in wages. Wages मैंने पेड किया इंस्टॉलेशन ऑफ मशीनरी, लेकिन गलती से मैंने किसमें जोड़ रखा है, नॉर्मल वेजेस में। तो क्या वेजेस पेड जो इंस्टॉलेशन ऑफ मशीनरी के अंदर जोड़ा गया, क्या वो वेजेस अकाउंट का पार्ट है या मशीनरी अकाउंट का पार्ट है? तो वेजेस से हटाना पड़ेगा और मशीनरी में ऐड करना पड़ेगा। तो अगर इस तरीके का कोई होता है हमारा, इसका एग्जांपल दे देता हूं मैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो सकता है हमारा रेंट, वेजेस, सैलरी एक्सेट्रा, और इसका कैपिटल एक्सपेंडिचर तो आपको समझ में आ ही गया। अब इसकी एंट्री कैसे करेंगे? जब इस तरीके का कुछ भी हमें मिले तो एक तो हम कर देंगे लेस फ्रॉम एक्सपेंस। अब मैंने यहां पे एक्सपेंस, एक्सपेंस वर्ड इसलिए लिखा, लेकिन कौन से एक्सपेंस में से, चाहे वो प्रॉफिट एंड लॉस का हिस्सा हो या फिर, क्योंकि खर्चे दो ही जगह है हमारे पास, अगर सैलरी में इंक्लूड है सैलरी से माइनस, वेजेस में इंक्लूड है, परचेज में इंक्लूड है, परचेज से माइनस। सपोज करो मैं बोलता हूं मैंने मशीनरी खरीदा और गलती से मैंने परचेज में डाल दिया है, तो परचेज तो मैंने गलत लिख दिया ना, वो तो हमारा जो मशीनरी खरीदा किसका पार्ट होना चाहिए हमारा बैलेंस शीट का, तो हमें परचेज से माइनस करना पड़ेगा और कहां दिखाना पड़ेगा, बैलेंस शीट में। दूसरा हम ऐड कर देंगे, ऐड कर देंगे कहां पे, बैलेंस शीट में, और बैलेंस शीट के एसेट साइड Add in balance sheet के, या मैं पहले लिख देता हूँ add in fix assets, add in asset कर देता हूँ। अब समस्या ये है कि जी कौन से एसेट्स में ऐड करेंगे ये तो आपने बताया ही नहीं। मशीनरी की बात चल रही है तो, बिल्डिंग की बात चल रही है तो, फर्नीचर की बात चल रही है तो फर्नीचर। डिपेंड करता है कि किसके ऊपर ये पार्ट है। ऐड इन एसेट्स कहां पे? बैलेंस शीट के अंदर। एक और समस्या आएगा जब ये करोगे तो। मैंने स्टेटमेंट लिखा wages paid installation on machinery, या वेजेस इंक्लूड कर देते हैं, wages include 2000 which paid installation, installation on machinery. क्या आपको इस सेंटेंस का मतलब समझ में आ रहा है क्या है? कि जो हमने वेजेस पेड किया ना, वेजेस 2000 नहीं है, वेजेस तो बहुत सारा होगा, 50,000 हो सकता है वेजेस, लेकिन उसमें 2000 रुपए जुड़ा हुआ है कौन से वाला? जो इंस्टॉलेशन है। तो इसका ट्रीटमेंट कैसे होगा? मान लो मेरा एक नॉर्मल वेजेस जो है, जो वेजेस दे रखा है आपको एग्जामिनर ने, वेजेस जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 1 लाख रुपए का। तो हम पहले ट्रेडिंग अकाउंट बना के दिखा, बना लेंगे यहाँ पे। ये मेरा ट्रेडिंग अकाउंट है, ठीक है, शॉर्ट वर्ड यूज कर रहा हूं मैं यहाँ पे, और ये बैलेंस शीट है, और बैलेंस शीट में पहले से मशीनरी है, सपोज करो 48,000 का। ये बैलेंस शीट का कौन सा साइड है? एसेट, और ये लाइबिलिटी। और वेजेस मैं लिखूंगा, वेजेस मैं लिखूंगा, कितना लिखूंगा मैं? 1 लाख। यहां तक समझ में आया 1 लाख आपको? अब क्या करेंगे हम इस एडजस्टमेंट को, इस एडजस्टमेंट को कैसे करना चाहिए था? वेजेस में जुड़ा हुआ है 2000, माइनस करो, इंस्टॉलेशन कितने? 2000, 98,000 आ जाएगा ये तो वेजेस वाला पार्ट। अब इस 2000 की डबल एंट्री करनी है या कंप्लीट? कहां करेंगे? एसेट्स में ऐड कर देंगे।
ऐड वेजेस या इंस्टॉलेशन चार्ज 2000। समस्या ये है, मान लो डेप्रीशिएशन भी देता है 10%, तो 10% इस पे लगाएँगे या फिर पूरे 50,000 पे लगाएँगे या फिर इस पे अलग लगेगा और इस पे अलग लगेगा, ये प्रॉब्लम आ जाता है। अब देखो जब वेजेस पेड किया होगा तो किसको, किस पे पेड किया होगा, जो मशीनरी खरीदा है इसी पे, तो यानी जो डेट इस मशीनरी का होगा उसी डेट के अकॉर्डिंग इस पे भी लगेगा। सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो हमेशा डेप लगाना टोटल करके। किस पे लगाओगे? टोटल पे, जो भी टोटल है उस पे। अगर बोलता है ये मशीनरी खरीदा है आपने 1/9 को, तो 6 महीने का डेप लगेगा, सॉरी 1/10 को तो 6 महीने का डेप लगेगा, तो पूरे पे 6 महीने का आप डेप लगाओगे। तो कई बार ऐसा हो सकता है आपके क्वेश्चन के अंदर कि कुछ एक्सपेंस जो है उसमें जुड़ा हुआ हो एसेट्स का हिस्सा, तो वहाँ उस एक्सपेंस से माइनस करो और लेके कहाँ चले जाओ आप, बैलेंस शीट के एसेट साइड। एक ऐसा ही वर्ड आएगा साइकिल शेड्स। साइकिल शेड्स क्या होता है, जहाँ साइकिल को खड़ी करते हैं उसके ऊपर देखा होगा आपने चद्दर टाइप का डाल देते हैं, ताकि, या फिर पार्किंग के ऊपर आपने देखा होगा चद्दर टाइप का डाल देते हैं, हर किसी के स्कूल में होगा जरूर। तो जब वो हम एक्सपेंस कर रहे हैं, मान लो मैं उस साइकिल शेड्स को बनाने पे खर्चा कर रहा हूँ, तो it is a part of building. मैंने उस साइकिल शेड्स को बनाने के लिए वेजेस पेड किया है 1 लाख रुपए का, और पहले से टोटल वेजेस था मेरा 5 लाख रुपए का, और 5 लाख में वो 1 लाख रुपए जुड़ा हुआ है साइकिल शेड्स वाला, तो यानी 5 लाख का वेजेस अगर मैं ट्रेडिंग में दिखा दूँ तो गलत है। ट्रेडिंग में कितना आना चाहिए, यानी 5 में से एक माइनस होकर दूसरा कहाँ ऐड हो जाना चाहिए, बिल्डिंग में। रीजन वाई बिल्डिंग में ऐड होना चाहिए, क्योंकि ये बिल्डिंग का पार्ट है। तो जब कभी भी कोई भी ऐसा एसेट्स हो जिसको बनाने पे कोई भी खर्चा करो, वो गलती से अगर किसी खर्चे में जुड़ा हुआ है तो वहाँ से माइनस करें और एसेट्स में दिखा दे। इनफैक्ट कोई भी एसेट्स आपने खरीदा है गलती से इंक्लूड कहां है, परचेज में। जैसे मैंने बोला computer purchase 1 lakh include in purchase, तो अब परचेज तो गलत हो गया ना, अब परचेज कैसे ठीक करेंगे, परचेज माइनस, और वो 1 लाख रुपए कहां जाएगा, एसेट्स में। डेप्रीशिएशन जिस दिन परचेज का डेट दे रखा है वही डेप्रीशिएशन, अगर डेट नहीं दे रखा तो स्टार्टिंग से मान लो खरीदा होगा या फिर एंड में मान लो, लेकिन नीचे आपको अजम्पशन यानी नोट देना पड़ेगा कि हमने इस कंप्यूटर को माना है कि इस दिन खरीदा हुआ है। तो एक ये इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है कई बार। अब आपके बुक में देखो एडजस्टमेंट नंबर डी, जो मैंने बोला अभी मैं इसको करवाता हूं, मैं जो अभी क्वेश्चन कर रहे थे उसका डी पार्ट पढ़ो, देखो क्या कहते हैं।
पढ़ लिया? समझ में आ गया कैसे करना है इसको?